इसीलिए आपका वजन कम नहीं होता। कुछ बड़े कारण हैं जिनके कारण लोगों का वजन कम होता ही नहीं है। शायद लोग बहुत ज्यादा खाते हैं या वो अपनी जगह से हिलते ही नहीं हैं। वजन कम नहीं होने के ये आम कारण हैं। कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो हेल्थी कीटोजेनिक डाइट और इंटरमिटेंट फास्टिंग करते हैं, लेकिन उनका भी वजन कम नहीं होता। मैं आज आपको कुछ अलग बताऊंगा। मैं आपको जानकारी दूंगा कि वजन कम करने का लक्ष्य पूरा नहीं करने के क्या आम कारण हो सकते हैं। इन्सुलिन और सुस्त मेटाबॉलिज्म इस प्रॉब्लम की जड़ है। आपका शरीर एक ऐसे पॉइंट पर पहुंच जाता है जहां से आगे आपका वजन कम नहीं होता और इन्सुलिन इसका कारण है। शुगर और कुछ ऐसी चीजें जिन्हें हम हिडन शुगर कहते हैं, उनके कारण इन्सुलिन ट्रिगर हो जाता है। मैं आपको कुछ चीजें दिखाना चाहता हूं। इसमें जीरो शुगर है, इसमें भी जीरो शुगर है, इसमें भी जीरो शुगर लिखा हुआ है, इसमें भी जीरो शुगर है, इन सब में जीरो शुगर है। क्या सच में इनमें कोई भी शुगर नहीं है? एक बात बताऊं, इनमें कार्बोहाइड्रेट है और बहुत ज्यादा फाइबर मौजूद नहीं है, यानी कि बची हुई चीज स्टार्च है। एक साथ जुड़ी हुई शुगर की स्ट्रिंग्स को स्टार्च कहते हैं। क्योंकि स्टार्च को रिफाइंड किया जाता है तो ये शुगर की तरह नहीं बल्कि हानिकारक शुगर की तरह बर्ताव करता है, जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी ज्यादा है। इसलिए इससे आपका इंसुलिन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और गन्ने से मिलने वाली शुगर की तुलना में स्टार्च से भी आपका वजन बहुत ज्यादा बढ़ने लगेगा। गन्ने की शुगर का ग्लाइसेमिक इंडेक्स चौहत्तर या पचहत्तर के बराबर होता है। जंक फूड्स में मौजूद स्टार्च का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 100 से ज्यादा होता है। माल्टोडेक्सट्रिन का ग्लाइसेमिक इंडेक्स एक सौ पचासी से ज्यादा होता है। वैसे तो ये शुगर नहीं है, लेकिन हम इसे शुगर ही कहेंगे क्योंकि इसका बर्ताव शुगर के जैसा ही है। अब वनस्पति तेल की बात करते हैं। वनस्पति तेल के कारण आपको इंसुलिन की प्रॉब्लम हो सकती है और आपका वजन बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। तनाव और नींद की कमी के कारण वजन घटाने की प्रोसेस सुस्त पड़ जाती है। इसीलिए अगर आप ठीक से नहीं सोएंगे तो आप गलत फूड्स खाने लगेंगे और आपको ज्यादा भूख लगेगी। अगर आप इसका डेमो देखना चाहते हैं तो जिस रात आप ठीक से सोए नहीं हैं, उसकी सुबह आपको अपना ब्लड शुगर टेस्ट करना चाहिए। आपको पता चलेगा कि आपका ब्लड शुगर लिमिट से बाहर हो गया है। बार बार स्नैक्स खाना इंसुलिन के लिए घातक साबित हो सकता है, क्योंकि जब भी आप कुछ खाते हैं आपका इंसुलिन बढ़ता जाता है। हम इंसुलिन को कैसे फिक्स कर सकते हैं, हम कैसे इसे कम कर सकते हैं, हम कैसे इंसुलिन का काम बेहतर बना सकते हैं, जिसे इंसुलिन सेंसिटिविटी कहते हैं। सबसे पहले तो आपको शुगर और स्टार्च खाना कम करना होगा। आपको बार बार कुछ ना कुछ खाने की आदत बदलनी होगी, स्नैक्स खाना बंद करें। आपको कसरत शुरू करनी होगी और अच्छी नींद लेना भी उतना ही महत्वपूर्ण है। आप कुछ ऐसे काम भी कर रहे होंगे जिन्हें आपको नहीं करना चाहिए और मैं आपको उनसे अवगत करवाना चाहता हूं। उदाहरण के लिए अगर आप ब्रेड का एक पीस खाते हैं तो उसके कारण आप फैट बर्निंग की प्रोसेस से लंबे समय के लिए दूर हो जाएंगे, क्योंकि कीटोसिस में पहुंचने में आपको लंबा समय लग सकता है। इसमें 24 से 48 घंटे लग सकते हैं। मान लेते हैं कि आप कीटोसिस में हैं और फिर आप एक गिलास वाइन पी लेते हैं। अगली सुबह आप ब्रेड भी खा लेते हैं तो आप कीटोसिस से बाहर हो जाएंगे, क्योंकि कीटोसिस में पहुंचने में शरीर को लंबा समय लगता है और एक छोटी सी गलती आपको इससे बाहर कर सकती है।
इसमें लंबा समय इसलिए लगता है क्योंकि इसके अनुकूलित होने में शरीर को काफी समय लगता है। ऐसा भी हो सकता है कि कीटोसिस काम कर रही है, लेकिन आपको लग रहा है कि ये काम नहीं कर रही है क्योंकि शायद आप अपना वजन रोजाना चेक कर रहे हैं और वजन कम नहीं हो रहा है। याद रखें कि वजन कम करके आप स्वस्थ नहीं बनेंगे, आप पहले स्वस्थ बनेंगे और आपका वजन अपने आप कम होने लगेगा। जब आप कार्ब खाना कम करते हैं और आपका शरीर फैट बर्न करने लगता है तो आपका शरीर हीलिंग मोड में पहुंच जाता है। आपका शरीर हाई ब्लड शुगर और डायबिटीज की स्थिति से स्वस्थ स्थिति में पहुंचने लगेगा। उसके लिए आपको दो चीजों पर ध्यान देना होगा। आपको देखना होगा कि क्या आपकी भूख कम हो रही है। दूसरा, आपको अपने एनर्जी लेवल को देखना होगा। अगर आपका एनर्जी लेवल बढ़ गया है तो इसका मतलब ये हुआ कि शरीर एनर्जी के लिए फैट बर्न कर रहा है। इन दोनों का मतलब ये हुआ कि सब कुछ ठीक काम कर रहा है और आपको इसे ऐसे ही चलने देना चाहिए। ओवरट्रेनिंग की बात करें तो मैंने देखा है कि कुछ लोग जरूरत से ज्यादा एक्सरसाइज करते हैं। लोग पर्याप्त रेस्ट नहीं लेते। मैंने उन लोगों को ज्यादा रेस्ट करने को कहा। मैंने उन्हें high intensity exercise programme follow करने को कहा और कहा कि रेस्ट करना भी बहुत जरूरी है। रेस्ट करना सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है और उससे बात बन जाएगी। अगला पॉइंट भी बेहद महत्वपूर्ण है। पर्याप्त नींद लेना भी बहुत जरूरी है। मेरे पास एक लेडी आई और वो जिम में बहुत ज्यादा वजन उठाया करती थी। उसने साल भर तक ऐसा किया। वो अपने दोस्त के साथ एक दिन छोड़कर जिम जाया करती थी। पूरा साल एक्सरसाइज करने के बाद उस महिला का आधा किलो वजन ही कम हो पाया। उसके बाद मुझे पता चला कि उसे नींद आती ही नहीं थी। मैंने नींद लेने में उसकी मदद की और फिर उसका वजन कम होने लगा। उसका 10 किलो वजन कम हो गया। मेडिसिन की बात करें तो एंटी डिप्रेशन मेडिसिन और एंटीबायोटिक लेने से भी आपका वजन कम होना रुक जाता है। आप बर्बरीन की मदद से भी इंसुलिन को कम कर सकते हैं। इससे इन्फ्लेमेशन भी कम होती है। इसकी मदद से माइटोकॉन्ड्रिया बेहतर तरीके से काम कर पाता है। ये कई दूसरे काम भी करता है, लेकिन बड़ी बात यह है कि इसे लेने से आपका वजन कम करने में मदद मिल सकती है। आप एप्पल साइडर विनेगर ले सकते हैं। इसकी एक चम्मच को एक गिलास पानी में मिलाकर पिएं। ध्यान दें कि आप इसे स्ट्रॉ की मदद से ही पिएं, वरना एसिड आपके दांत भी खराब कर सकता है। कुछ न्यूट्रिएंट्स इंसुलिन को कम करने में मदद करते हैं। उनमें से विटामिन डी सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। आप रोजाना इसकी दस हजार आयु मात्रा ले सकते हैं, लेकिन अगर आप आधा घंटा भी धूप में बैठते हैं तो आपको बीस हजार आयु विटामिन डी मिल जाएगा। इसलिए विटामिन डी प्राप्त करने के लिए आप सूरज की रोशनी या फूड और सप्लीमेंट दोनों एक साथ ले सकते हैं। सबसे अच्छा तो ये रहेगा कि आप हेल्थी कीटोजेनिक डाइट फॉलो करें, कार्ब कम खाएं और इंटरमिटेंट फास्टिंग शुरू करें। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं आपको किस तरह की फास्टिंग करने की सलाह देता हूं, खासकर अगर आपको वजन कम करने में प्रॉब्लम आ रही है। ज्यादातर लोग 16 घंटों की फास्टिंग का पैटर्न फॉलो करते हैं, उनके पास 8 घंटे की ईटिंग विंडो होती है। मैं शुरुआत में ये पैटर्न फॉलो करने की सलाह देता हूं। इस फास्टिंग को करने के बाद जब आप इसके आदी हो जाएंगे, आपकी बॉडी इसके अनुकूल हो जाएगी और आप हेल्थी भोजन खाने लगेंगे, तो आपको 18 घंटों की फास्टिंग और 6 घंटे की ईटिंग विंडो फॉलो करनी चाहिए। उसके बाद आप 23 घंटों की फास्टिंग और 1 घंटे की ईटिंग विंडो को फॉलो कर सकते हैं, जिसे हम ओमैड यानी कि रोजाना एक बार भोजन करना कहते हैं। मैं आपको निर्जला या ड्राई फास्टिंग की भी सलाह देना चाहता हूं। सूरज उगने और सूरज डूबने तक ना कुछ खाएं और ना पिएं। इस फास्टिंग में आपको लगभग 12 घंटे भूखा प्यासा रहना होगा और अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो आप ज्यादा फैट बर्न कर पाएंगे। आपका शरीर कई तरह के जीन्स को ट्रिगर करेगा, जिसके जरिए आप जीवित रह पाते हैं।
फैट में बहुत ज्यादा पानी मौजूद नहीं होता। फैट में एक से तीन प्रतिशत पानी हो सकता है, लेकिन जब फैट को ऑक्सीजन के साथ बर्न किया जाता है तो फैट से काफी पानी निकल सकता है, खासकर अगर आप फास्टिंग के दौरान ज्यादा पानी नहीं पीते। आप कभी कभार 24 घंटों की फास्टिंग भी शुरू कर सकते हैं। मान लेते हैं कि आप आज अच्छी तरह खाते पीते हैं और शाम छह बजे के बाद आप भोजन पानी नहीं लेते, उसके बाद आप रात को सो जाते हैं और सुबह छह बजे उठते हैं। ऐसा करके आप 12 घंटों की निर्जला फास्टिंग कर रहे होंगे। फिर आप शाम को छह बजे तक ना कुछ खाएंगे और ना कुछ पिएंगे। छह बजे के बाद ही आप भोजन करेंगे और पानी पिएंगे। ऐसा करने से आपको 24 घंटों की निर्जला फास्टिंग मिल जाएगी और उसके जरिए आपको अपने शरीर में कुछ बढ़िया बदलाव देखने को मिलेंगे। मैंने आपको जो भी जानकारी आज दी है, अगर आप उसे अप्लाई करेंगे तो आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। अगर आपने निर्जला या ड्राई फास्टिंग पर बनाया गया मेरा वीडियो नहीं देखा है और आपको उसकी अधिक जानकारी चाहिए तो आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।